कि देखो आज हमें स्टार्ट करना है बेस्थियोरम जो हमारा त्वेल्थ का प्रोबिलिटी का बहुत ही इंपॉइंट टॉपिक है इस बार 2021 में आपका जैसे एक्सपेक्टेशन वाला टॉपिक बाइनमर वाला टॉपिक हमारे डिलेट हो गया है तो इसले भी आपका बहुत वड्रिम पॉइंट हो गया सिक्समाय क्यों ठीक है देखो बेस्थर में होता क्या है बेस्थरम का पहले में प्रूब्रना देशा लिख देता हूँ बेस्थरम में आपका फर्मना होता है प्रोबेबिलिटी ओफ इवन इस इकोल टू उटा प्रोबेडिटी यह बाइए टू ठीक है यह मैंने सर्फ टू इवेंट के लिए लिए अब आपको एकदम से फॉरुना यह समझ में आने आला नहीं आगा अगर मौला में फॉरुने का डेफिनिशन भी आपको बताता हो न तो भी एकदम से नहीं आएगा सभी में इसको हम लोग समझेंगे कु कुछन आपको सबसे पहले पहचानना होता है कि आभी तक आपने इससे पहले क्या पढ़ लिया उसके बाद यह पढ़ लिया आपने जो आपका सेकंड टॉपिक था कि मैल्टेप्लिकेशन ठीयोरम और इंडिपेंडेंट उसके बाद आपका बेस्थर्म को कैसे कुछ ना कुछ आपसें मतलब जहां पर दो याद दो से ज्यादा पॉसिबिल्टीज के केस होते हैं फिर उसके इंदर भी आपके मिल्टिपल केस और हो सकते हैं वहां पर हमने क्या पढ़ा था कि एक की अग कंडिशन होती थी दूसरे के प्रबिल्टी हम लिकालते थे यहा हमारा अग्जामपल नमबर 16 आपकी पुक में अग्जामपल नमबर सिक्टीन उसमें उसमोपको पढ़ते हैं और उसे समझते साथ-साथ झायघख एंग्ट्स कंटेंड थी रैड एल फोर ब्लैक बोल्स वाइल अनदर बैक सेकें कन टेंड तो देको सबसे पहले हम लोग ब in fact 2istes में हमारे पार 1 फ्रस्ट यहां अब फेर्पास हैं ठीचुरों और 4 ब्लैक बाल और और बेकश फ़्ाइब राइड के ओंध्स बलक थीक यह मारे पास है उससे बुला उन पार रयों सब्सक्राइब के एक सब सबसे पहले दो के सबस्क्राइब बता दिया जो आपको पता है कि लिका लिए और पूछ क्या रहा है कि जो प्रॉबिल्टी लिका लो कि बॉल मेरी कहां से लिक लिए होगी सबस्क्राइब बैट नो सबस्क्राइब होता है यहां जैसे कि लिकाली बॉल कॉन से कलर कि रड़ कि एवन इटू से सापसे क्या हो गया कि जो बॉल सलेक्ट हुई है वह हमारी बैक फस्क्राइब और फिर बैक सकेंद में से तम इवन मानेंगे एफॉर इवेंट फॉर सेलेकटींग लग करने की वन बैट बैट अब हमने क्या बोला दा जो हमें होता है इवंट इस में क्या आएगा गीवन हमारे पास आएगा की आप बॉल अगर डॉन कि इस रेड़ मतलब क्या हो गया कि केस फस्ट में एक ही प्रबिर्टी मतलब पहले वाला केस होगा उसके इंदर एक ही प्रबिर्टी अब एक मतलब एक का मतलब क्या हो गया कि वाल राटो एक तो बैग फश्ट में रेड़ बोल टीकिते हो जाएगी ट्रीख सेवन ओन्हारा पास्ट लेड़्ट के लिका वाल लिकाल घंशने बोला कि आपको बता देगा कि आपको इंटू वायिंडर अया इई फिर आपको इवनः लिकालना itel इसने बोला हुआ रहे अगर यहाँ पर interes यहाँ पर यह मोने टू कि इन्टू मैं प्रभेटी एपाइड़ ए टू और होल आपाइटमे प्रभेवेलिटी ओफ इवन कि फ्रभेरी एबाइबई वन कि प्लस का प्रभेविलिटी एडिव अफ एटू तो प्रभेविलिटी ओफ ऐस वनबैटू इंटू में A by E2 कितना हैगा 5 by 11 अपन में E1 है हमारे पास 1 by 2 A by E1 है हमारा 3 by 7 इंटू में 5 by 11 इसको आप देखो थोड़ा सिंप्लिफाइ करोगे क्या आ जाएगा इसको आप सौल करके देखो तो आपका 35 by 68 आ रहा है ठीक है इसे आप सौल कर देना खुद से इसका आपके पास का आणसर आजाएगा तो ऐसे हम लोग को लेते हैं बेस्थोर्म की पहचा नहीं होती है कि आपके इसमें अलग-अलग केस बनते चले जाते हैं ठीक है और देखते हैं इसका कुस्ण देखो एक एग्जांपल नूम्बर 17 वह भी देखो एक्जांपल 17 हमें क्या दे रखाए एक्जांपल नूम्बर 17 हमारे पास गीवन थ्री इडेंटिकल बॉक्सेंट फर सेकेंग थर्ड इच पंटेनिंट वूइंट इन बॉक्स फर्स बोड कोईंस और गोल्ड कोईंस इन सेकें बोड और सेवल कोईंस इन थर्ड देर और वन गोल्ड वन सिल्वर कोईंस ठीक है एक पर जुजेंट बॉक्स एट रेंटम एंट टेक आउट इस अफूइंट इस फ्रीजांपल 17 में तो आपके पास बॉक्स फर्स्ट हो गया यह सेकेंड हो गया और हमारा थाड वोग्स हो ठीक है फर्स्ट यह सेकेंड और यह थार्ड से कोईनी सकेंदर आप करने कैसमें तू क्या क्या एगा फैस्ट में दोनों गोल्ड है प्रकार हैं इस के बार आपन दोनों को हैं और थार्ड वाली में थी हंना थार्ड वाली में हमारे पास न हैकि एक रखियों और लिक बेखनेंहे कि अगर जिश्सक का गया जो कोईन हो तो दूसरा भी गोल्ड कोईन हो तो इसके लिए देखो क्या करोगे एवन हमारे पास हो जाएगा फुर सेलेक्टिंग 3 सेटिंग बैग फारस्ट और टू हमारे पास हो जाएगा सेलेक्टिंग गेग सप्रइस्थ हो जाएगा हमारे पास सेलेटीं बैग कितनी हो जाएगा गारे powder सेप्छ क्या नेट करेंगे की आरड रॉन है को इस कि गोल्ड जो हमने कोई लिकाला है वो कहा हैगा गूल्ड को एन एगा ठीक है तो धिक probability of a by e1 a by e1 का मतलब क्या हो गया कि 1st case में गोल्ड की probability वो कितना हो जाएगा 2 by 2 कितना हो गया probability a by e2 का मतलब हो गया Second box में गोल्ड की probability तो गोल्ड है नहीं है तो जीरोगाइटू मतलब की जीरों और प्रोबैबिलीटी एबाई और प्रबै jazz कोन दिया अफ्र्उंटि ओफ एंड कि बाइबन सबते हैं जैविवन प्लस प्रमाइलिति एटों प्रमाइल ट्री इथ्री इंटर में प्रवाइलटी एबाई एथ्री ठीक है यह हमारा इसका फॉर्ण आगे इसमें आप लोग इसारी वैल्यू पुट कर दोगे तो आपका अंसर आजाएगा ठीक है सेवंटीन के बाद हम लोग एक्सराइज पहले आ जाते हैं तो एक्सराइज में हम लोग कुछ से स्टार्ट करेंगे क्योंकि फर्स्ट हमारा टोटल प्रविल्टी का कुछ से वह अभी कराऊंगा थोड़े दिर में देखो सेकेंड में क्या बोला हुआ है बैक कंटेंट फू आपका सेकेंड में क्या एगा टू रैड है और शेक्स ब्लेक ठीक है अब इसने बूलाए कि वन अव तू बैक शी सेलेक्टर रैंडम और बोल डॉन फॉम दॉन फॉन फॉद विच इस फांट तो बी रैड वाद बता दी उसने तो एक है हो जाएगा कि रैड क्या रड की भी बैग हो जाएंगे तो फाइंट प्रोबिटी डेड़ दा बॉल ड्रॉन फ्रम दा बैग फ़स्ट तो आपको लिकालना क्या फ़स्ट मुथा इवन बाइए लिकालने तो सबसे पहले इवन में रहा हो जाएगा क्या बैग फस्ट सेलेक्ट करने के लिए उनकी दूसरे बैग में ड्रेड की प्रबैटी दो कित्ता होगा फूर्बाइट अब प्रबिल्टी एवाई इटू एबाइटू का मतलब हो गया दूसरे बैग में रड़ की वह होगया तूबाइट आपको निकालना क्या है कि वह कहां सो फ्रॉंग फस्ट में से तो स्ट आपको सिन्द घरिकार बीवर्टी जोस्ट बाइव सब्सक्राइब क्या बूलाए अपको स्ट्सरोट बाट करेंगा जाएक एड़ा अनधा कि आशा ऑ सनल्म अफ एकORร्स अफ संद इंग कॉलेश शीक्वमिश़े गार मदा स्थिपरशन आपके बच्चे जो हैं इसमें वो होस्टल में और फटी पर्चेंट अमारे पास किसमेंगे देश कॉल मत रोज आने जाने वाले ठीक है अब प्रिवेस यह रिजल्ट की रिपोर्ट क्या कहते है थर्टी पर्षेंट पर्षेंट को मिलता है जो आपके पास देश कॉलर सेंग सब्सक्राइब के लिए कितना होगा सिक्ष्टी पर्षेंट तो सिक्ष्टी पर्षेंट तो सिक्ष्टी पर्षेंट आगया देश कॉलर वाले बच्चे कितने थे पर्षेंट तो गया फटी बाई हंड्रेड अब आगे इसने क्या बूला गाए कि यह बात किसके कर रहा है चाहे वह होस्टल का हो चाहे वह देश कॉलर हो उसको क्या मिलने की बात कर रहा है एगरेट तो ए मेरे पास इवेंट क्या हो जाएगा अटें एगरेड कि इसको ने को अब इसकी कहे upon, कि इन आप इवनी अअब दमनें हो जाएगा पहले केस में एगरेड मिलना मतलब खुश्टल वाले को फितना पर्षेंट अपर्षेंट मिलता है जाए हा थर्टी ऑंदिट और फिर आएगा probability a by e2 a by e2 का मतला second case को a grade मिलना वो कितना हो जाएगा 20% तो आगया 20 by 100 आपको लिकालना क्या है कि उस student हमारा कौन सा हो और फोस्टल का बच्चा वोस्टल मतला इवन तो आपको find करना probability इवन भाई एए आपको इंद करना है इसके लिए आप सीधा फॉर्ण लगा दोगे प्रबल्टी इवन यह वाला फॉर्ण लगा दोगे आपका अंसर आ जाएगा ठीक है ठीक है अगला कुस्टन देखो कुस्टन नंबर फॉर में रखा है इन आंसरिंग एक कुस्टन एक बच्चे को अंसर आता हुगा उसकी प्रबल्टी थी बाई फॉर्ण और उससे नहीं आता होगा तो उसके प्रबिल्टी कितनी है बन बाई फॉर्ण इसने रखा है उसको ठीक है एज़िकर एजुम कर रखा है कि जिसको घैस करता ना उसको झाल जैसे माला वनने कोई भी तुक्का लगा देखिए किसी कुस्टन पे चार में से तो उसकी सही होने कि प्रबिल्टी वन सब्सक्राइब कर रहा है तो आपके पास दौप सुनूगे एक क्या कि उसे अंसर आता हो या फिर उसे नहीं आता हो मतलों गैस करता है ठीक है तो यहां पर इवन हमारा क्या हो जाएगा इवेंट फूर्द में की वन student no the answer और E2 हमारे पास क्या हो जाएगा guess दा अंसर है यह guess कर रहा तो probability of E1 कितना हो गया probability यह मारे पास किनल टर्स बती एंस्स ट्रिव लॉह जाये में और फॉर कितना वंटना हो जाएगा सब्सक्राइब करेक्ट एप एवर्टी एवाइवाइब क्या हो जाएगा मतलब है कि अगर उसे अंसर पता है तो करेक्ट हो जाए अभी बता अगर उसे अंसर पता होगा तो करेक्ट हो गई तो इसका अंसर आगया वन इसी वन की वजह से हमारा कुछ सरेगा important क्योंकि यह नहीं दे रखी तो बच्छे परिसान हो जाते हैं इसके लिए क्या लिखें अगलती से 1- इसका ध्यान रखना यह आपका स्वेट बन गया अगर उसको अंसर पता है तो और प्रबैबिल्टी ऑफ एबाइड इडू का मतलब क्या हो गया हमारा कि अगर वह गैस करता है तो उसका अंसर प्रबैटी वन बाइफ तो यह हमें कितना दे रखा वन भाइड फोर दे रखा है क्लियर है तो यह आपके पास एबाइड वागया लास्ट में इसने क्या बोला है फाइंड करने के लिए कि अंसर इस करेक्टली डन तो नोधा अंसर के लिए बोला हुए इसने देखो कि वाट इजा प्रबैबिल्टी डैट दा स्ट्रेंट नोधा अंसर मतलब इवन प्लस का प्रबैल्टी एटू इंटर में प्रबैल्टी ऑफ एबाइड इसमाप सिर्फ वैल्ली फूट करेंगे यहां सब आपका अंसर आजाएगा ठीक है उसके बाद देखो फाइव नंबर कुशन वही जो टेस्ट वाले कुशन मैंने भी एग्जांपल एटीम भी छोड और दूसरा आपके पास कौन सा कोई नेगा 22 एगा डैत कम सब है 75 बाइस मतलब जैसे आपका महाभारत में स्वकूरी महावाया स्टैल होता है न मतलब वो क्या करते है कि अपने मन से जो मर जी ला सकते है न तो भी वाली बात है इसमें 75 परसेंट है आएगा और 25 परसेंट क उसना कुछ खड़ाबी है उसके मंदर चेंज कर रखा है और थार्ड हमार पास अनबाइस कोई ने जो हमारे पास है ठीक है मतलब जिसमें हैड और टेल की इक्वल प्रविल्टी होती है तो इसना बोला वन अप्दा थ्री कोई इस चूजे ने रेंडम एंड टॉस है अगर कोई बना लेते हैं पहला कुएं दूसरा थीस राइब एवन हमारे पास हो गया तो हेड़ेट कोई और इसको सबसे ने को सलेक करने की जो प्रविलिटी है वह हमारे एक पर टू कितनी हो जाएगी यह हमारी कोई टू हो जाएगी वन बाई थ्री अब ए हम चाहिए वेंड माएनेंगे जो कंडिशन में गिवन है क्या गिवन था इसके अंदर कि वो क्या होगा टू है एड़ कोई होगा आश्वारी है आएगा इसने बोला था कि आपके अगर आपके कोई सेलेक्ट करें के दूसरे केस में हैड आने की प्रबिल्टी 75 परसेंट मतलब 3 by 4 प्रबिल्टी एवाइए 3 एवाइए 3 मतलब थार्ड केस में हैड आने की प्रबिल्टी 1 by 2 अब आपको क्या फाइंड करना है इसके अंदर कि अट वाजट टू हैड़ कोई नहीं सा बूला है तो मतलब ॐ ऑरना क्या बंजाएगा प्रबैर्टी 1 इंटूमीर प्रबैर्यटी ओफ ऐब इस आपशा में प्रबैर्टी टी ए रफ याम हर पास अप्लाइब आपाए गरोगा तो श्कतित अवर्ड है इसमें इसमें नमबर में देख विश्चने क्या बोला हूए कि इंस्वानस कंपनी है इंस्वारइड टू थावजन स्कूडर डायवर चाहजर काड़ काड़ ड्राइवर चेहजार ट्रेक ड्रैवर को इंस्वारइंस करती है दाप्रबिल्टी ऑफ इन एक्सिदें टार्ज ज इसने बोलाया आगे कि वन आप दा इंस्वारइंस परसें मीट श्मित्थन एक्सिदेंट एक परसन का अगर एक्सिदेंट होता है कि प्रबिल्टी लिखा लो कि स्कूटर ड्राइवर हो यह इसने बोला है तो देखो कैसे हो गया कुस्ट नमरा कुस्ट नमबर 7 है इसमें आपका इवन क्या हो जाएगा कि वह स्कूटर राइबर हो इसमें आपके पास जो इनकी संख्या है नंबर से वह अलग अलग है मतलब एक कार वाले को स्टल करने की वह सकती कैसे लिखा लेंगे इनका टूटल गरो दो हजार चार जर वाले हो जाएगी चार अजार प्रबल्टी एथी मतलब की 6000 अपन में 12000 तो यह कितना हो गया काट दूसे कितना यह यह कितना यह यह कुरा मत काटो इसे इसे काप टूबाई 6 लिख दो अर्ज़को 3 by 2, 6 लिख दो, 2 से काटेगी ना, इसको कितना आजाएगा, ताकि दिखो इसमें denominator सेम होने से न, हमारा calculation में बहुत फाइदा होता है, ठीक है, उसके बाद फिल, अब A हम इसके अंदर क्या मानेंगे, कि उसका accident हो गया है न, जो भी driver का accident है, तो probability A by E1, A by E1 मतलब, scooter driver का accident की probability है, 0.01, ठीक है, probability A by E2 मतलब, car driver की accident की probability है, 0.03, अब probability A by E3 का मतलब, truck driver की accident की probability 0.15, साइव अब आपको लिकालना है कि प्रोबिटी लिकालो कि एक्सिडेंट हुआ है तो किसका हुआ है इसकूटर वाले का मत्ता प्रबिटी इए इन भाई यह आपको फाइंड करना है यह आपको कुछर्ण नम्बर आता हमारा एंड देखो आपका question number 8 में क्या दे रखा है कि factory has two machines a and b past record show that the machine a produce 60% of the items and b produce 40% of the total item ठीक है मतलब जो a machine a 60% item produce करती है भी मसीन नमारे 40% प्रोडूस करती है फर्दा टू परसंट आइटम प्रोडूस भाइं मसीन ए एन वन पर्षेंट प्रोडूस भाइं डिफेक्टिव मतलब दो पर्षेंट तो पहली वाली मसीन पुमन क्या नगा रहे हाँ ए इन अ क्याना जारा रहे है आऑ मसीन ए मसीन फेकर दर्वार्टीजे कंड़्क्रा gegen कि अपिए और ईटू हमारे पास हो जाएगा प्रोड्यूस बाइज कि बाइट उनकी पाविल्टी कि इवन इस इपल टू 60% अब प्रडूटी इन टू कितना हमारे पास 40% अब यह हम क्या लेट करेंगे इसके अंदर यह हमारा क्या होगा यह दिफेक्टिव आइटम प्रोडूश करना है कि प्रोडूश प्रोडूश डिफेक्टिव आइटम्स ठीक है ना तो प्रडूश्च एबाइवन का मतलब क् हो कितना दे रखा हमें 2% 2% मतलब की वाट 2 by 100 इसे भी अपर महांडेट इना अब प्रोड़र्टी एबाइटिव कितना हो जाएगा 1% मतलब की 1 by 100 अब आपको लिकालना क्या था कि इस प्रोडूश बइस मसीन बी तो मतलब प्रोडूश बाइए हमें फाइंड करना है इसा लुघ है मतलब प्रबवेल्टी एवन उट्व एवन व है और अधिन एवाई इन टू प्लस का प्रबवेल्टी एटू ऐसे फिर्टे एवाई कोई ठीक है और वाही में आप को सिन नमर जो हमारा नइन है नइन होरा विल्कुल शेम है सिर्व अप्र कर सकते हैं है ठीक है नाइन और 11 इसकी जैसे एकमेटर डिफेक्टिव इतेम्स बगरा के बारे बता रखा है एक मिन देखो इसको ठीक है बाई देखो कुछन नुबर 10 हम लोग करते हैं 10 बहुत इंपरेंट कुछन है इसका इसका इसने बोला है तो देखो यह पागय लड़की वाले कुस्सेन आपके ठीक है हां कि मतलब क्या करती एक पेहले क्या करती एक एगर उसका फाइव की सब्तु चthree और सबसे है अबwijlety even थे रिंवन का मतलब क्या हो गया यह दो नॉबर आना मतलब टूब् Logic अरविस सक तो करते का एक करती है क्ठेम्परलियस क्या बन जाएगा 11 है धुक है कि कि फिर आपका थे यह आपका तेल थेल थेल स जो आपका तेल-टेल-फिर थो तो गॉसेश्टॉ थ्र चलिक का सब्क्राइब्यर का शर्क्राइब ऑब Pens J K G il मर्स फिर जौइः खॉए अब एस धालता है उसका ट्लाइब exactly going head is the probability on a by even a by even कितना हो जाएगा पहले नियस में मतलब कितना हो जाएगा ठीजल nggak हो जाया था घृडड थ्री ऐ बाय ऑप्रभाई एड्टी आपके एड़ Unterstützung दूसरे केस में एक्जेक्टी वन है तो यह रहा कितना हो जाएगा वन बाई तू अब उसने बुला क्या है कि उसका क्या आ जाए वन टू थरी फॉर आ जाए ठीक है तो उसके लिए क्या आप लिका लोगा प्रविल्टी इडि टू भाई ए फाइंड करोगे ठीक है इसका प्लस का प्रविल्टी इटू एंटू प्रविल्टी ओफ ए बाई इटू ठीक है न यह आपका फॉर्ट न हो जागा क्लियर है उसके बाद फिर आप कुशन नंबर 11 कर सकते हैं आराम से ट्वैल नंबर पड़ो देखो ट्वैल नंबर भी अच्छा है कुशन बहुत प्रविल्ट नंबर में इसने बूला है एक कार्ड फॉर्म एपको 52 कार्ड इस लॉस्ट एक कार्ड हमारा बाउन पत्तों में से खो गया फ्रम रिमेनिंग रिमेनिंग समझ रहो ना फ्रिमेनिंग कार्ड फॉर्ट फॉर्ट सब्रॉन एंड और फांड वी बोल टायम बचे की लॉस्ट कार्ड कोशा ओगा लॉके होगा तो देखो ट्वल नंबर कुशन में सबसे पहले इवन हमारा क्या मुण जाएगा कि लॉस्ट card is diamond ठीक है और E2 हमारे पास क्या हो जाएगे कि lost card is not a diamond सबसे पहले probability E1 देखो card लिकालना या फिर खोना और या फिर transfer करना एक ही बात होती है probability के लिए तो यहाँ पर हम लोग probability इसकी लिकालेंगे तो diamond कितने होता है 52 मतलब कितना आ गया 1 by 4 तो lost card की अगर diamond है तो उसके probability 1 by 4 है तो probability E2 कितना हो जाएगा हमारा 1 minus कर देंगे 1 minus 1 by 4 कितना हो गया 3 by 4 अब Ace ने क्या बोला है कि उसके बाद इसने बोला कि card खूने के बाद वो दो card लिकालते है और दोनों क्या हमारे diamond है यह वाली बाद अबे पता है तो इवन एवन गया कि ड्राउन ड्राउन टू कार्ड्स आर बोध डाइमंड दोनों के दोनों क्या हमारे का diamond के हैं तो probability क्या होगा बताओ इवन का मतलब समझे अबाइवन का मतलब हो जाएगा हमारा की खुए पत्ता अगर डाइमंड का है उसके बाद आप दो का diamond के लिकालते हूं तो तो अगर मेरा खुए पत्ता diamond का है तो दाइमंड के कितने मज़ गया हमारे बारा और टोटल किते मज़ गए 51 इसमें से जब आप दो का लिका लोगे तो पहली की हो जाएगी ट्वैल बाइफ टीवन और अगले की हो जाएगी लावन बाइफ पहले कार्ट के लिए आपके पास ट्वैल बाइफ टीवन अब यह लिकल चुका तो फिर दूसरे के लिए टीक है उसके बाद फिर मारा आता प्रेवरेटी ओफ एबाई इटू एबाई इटू का मतलब क्या है कि अगर खुया अपत्ता डायमंड का नहीं है तो कोई और कोई और नहीं होगा टोटल में तो हमारा एक कम होई गया टोटल तो फिफ्टीवन ही रहेगा मगर यहां पे पूरे तेरा बचे होंगे क्योंकि डायमंड के हमारे फुरे थर्टीन का बचे तो पहले की हो जाएगी थर्टीन बाई फिफ्टीवन एंटू में ट्वाइल बाई फिफ्टी यह हमारे पास इसके प्रवेटिया आगे एबाई टू चैक्श्का संब्ज़ना एबाई टू म प्रवेटीवन वस्वेटिय ऑफ आपानमें प्रवेटी इवस्टी फैबाई एवन प्लस का प्रवेटियोस एद्वेटी एबाई एडों ठीक है निखले के फॉर्ण मैं याद्स है प्लोगों है न तो एक देख लो अब लोग कि यह एक्जाम्पल निंबर 18 देखो इंपरेंट है इससे बोले सब्सक्राइब टेस्ट इस स्पेसिफाइब एस फॉलब मतलब आफ दा पीपल है इसने बोल डिटेल बता रखी निचे कि आफ पीपल है चाहिव नाइंटी परसाइब दा टेस्ट डिश्ट बट टैन परसेंट टेस्ट ना उसकी रिपोर्ट पॉजटी देता है जबकि टैन परसेंट नहीं बता पाता ठीक है आगे इसने बोला हुदा पीपल फ्री आफ चाहिव नहीं है उनका 99 परसेंट तो नेगडिव आ जाता है जो आने चाहिए नेगटिव मगर वन परसेंटी से पॉज है तो इसने बोला वन परसेंट रेंडम गिवें दा एचाहिव टेस्ट एंदा पैथलोर्जिस रिपोर्ट हेम और हैस्ता पॉजटी रिपोर्ट मता एक परसेंट किया उसका हमने एचाहिव टेस्ट कर आया और वो पॉजटीव आ गया तो प्रविटी लिका लो कि उसको हुआ है और कितने लोग नहीं है तो प्रवाइंट परसेंट प्रशों घृटन हैं और 1-0.1 पर ऑफिर हम यम्तर करेंगे कि प्लेट हमारा पॉजटी वाजय एक щौला प्रशल्टお願い पोजटिव तो उसके बाद एव लोग स्टेटन में से पढ़के भी देखते हैं ठीक है तो मैंने भी क्या बोला एक्जम्पल 18 के लिए कि एवन हमारा हो जाएगा कि यह इसको है और यह वह गया कि एट विए नहीं है तो प्रवेल्टी एवन क्या हो गया आपका जिरो पॉइंट वन परसेंट मतलब कि वन थाउजंट आजाएगा प्रवेल्टी एटू हमारा हो जाएगा कितने लोगों को नहीं है मतलब वन माइनस 999 अपन में ठीक है अब यह हमारे पास क्या आ गया कि टेस्ट रिपोर्ट इस पॉजटीव टेस्ट रिपोर्ट हमारे अगर पॉजटीव आती है तो प्रोभिएटी एवन अब एवन का मतलब समझो कि जितने लोगों को है उनका रिजल्ट हमारा पॉजटीव आप देखो इसने दूसरे लाइब में लिखा हुआ है और पीपल है वीग है नाइनटी प अगर पता लगा लेती है मतलब रिपोर्ट पॉजटीव आ जाती है तो इसका अमसर क्या हो गया 90 परसेंट नाइंटी भाई हंड्रेट कि जितने लोगों को है चाहिव नहीं है बिचारे उनका भी रिजल्ट क्या पॉजटीव आ गया तो देखो इसका मतलब क्या हो गया कि थर्ड लाइन में देखो अब दापीपल फ्री और चाहिव जितने लोगों को यह नहीं है 99 परसेंट नेगेटीव अगर एक परसेंट क्या पॉजटीव आ रहा है तो एक परसेंट आप परसेंट पॉजटीव आ गया तो वन परसेंट लोग है ठीक है ना जिनकी जिन्दग कि आपको एवन वआई फाइंट करने ठीक है ना चलुक सच में आचवें आपको प्रबटी लिका लिकानी तो एवन वाई आपको फाइंड करने थीक है इसका फॉर्ण लगा कि इसके वाली पूट कर देना के तो यह आपके अच्छे कुसन थे इसके बेस थ्त्रम के यह एक अब बाड़ा झाल अबस्दोर वोजब यद्ट वोजब आफ़ लगजब अबस्दोर अबस्दोर